Guys welcome to exams with MS YouTube channel और आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Biology Class 12th का सिलेबस। यूपी बोर्ड ने यूपी बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए सिलेबस जारी कर दिए हैं सभी विषयों के क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक के। इस बार भी दोस्तों हमें पिछले दो बोर्ड परीक्षाओं की तरह केवल 70 प्रतिशत ही पाठ्यक्रम पढ़ना रहेगा। तो यहाँ पर 30 परसेंट सिलेबस इस बार भी कम किया गया है यूपी बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए। तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Biology Class 12th का सिलेबस। यहाँ पर आप देख सकते हैं विषय जीव विज्ञान केवल प्रश्न पत्र थ्योरी का दोस्तों यहाँ पर सिलेबस देखेंगे, प्रैक्टिकल का भी सिलेबस देखेंगे और क्या रहने वाला है पूरा सिलेबस, इस बारे में हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि इनमें 100 अंकों का एक प्रश्न पत्र, मतलब 100 अंकों की परीक्षा होगी, जिसमें एक प्रश्न पत्र थ्योरी का जो होगा वो 70 नंबर का होगा और 30 नंबर की प्रैक्टिकल परीक्षा आपकी होगी। आगे देखते हैं यूनिट में अंक भार क्या है कि कौन सी यूनिट से कितने नंबरों के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो पाँच यूनिट हैं कुल मिलाकर हमारी, जिससे पूरा सत्तर नंबर का एक थ्योरी का पेपर दोस्तों बनेगा। तो ये कौन कौन सी यूनिट है, तो यहाँ पर यूनिट नंबर फर्स्ट रहेगी आपकी रिप्रोडक्शन यानी कि जनन वाली। तो इससे कुल चौदह अंकों के प्रश्न पूछे जाएंगे। ये प्रश्न बहुविकल्पीय, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हो सकते हैं। शॉर्ट आंसर, लॉन्ग आंसर, एमसीक्यूज प्रश्न पूछे जाएंगे। अनुवांशिकी और विकास वाली जो यूनिट है इससे दोस्तों कुल 18 नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे अनुवांशिकी और विकास वाली यूनिट से। जीवन और मानव, जीव विज्ञान और मानव कल्याण, ये जो यूनिट है इससे कुल चौदह अंकों के प्रश्न पूछे जाएंगे। जैव प्रौद्योगिकी, बायोटेक्नोलॉजी और इसके अनुप्रयोग से कुल दस अंकों के प्रश्न पूछे जाएंगे। यूनिट नंबर फोर से दस नंबरों के प्रश्न आएंगे। दस नंबरों के प्रश्न आएंगे, इसका मतलब ये नहीं कि एक प्रश्न दस नंबर का आएगा, इसका मतलब इस पूरी यूनिट से जितने भी प्रश्न आएंगे उनका अंक भार दस होगा। यानी कि ये दस नंबर में कुछ प्रश्न आपके एक दो प्रश्न बहुविकल्पीय पूछ लिया, एक दो अति लघु पूछ लिया, एक लघु पूछ लिया, इस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन होगा। पारिस्थितिकी और पर्यावरण वाली जो यूनिट है इससे दोस्तों कुल चौदह नंबर के प्रश्न आएंगे। तो ये अंक भार है, अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट लेकर रखो। सत्तर नंबर का पूरा आपका ये थ्योरी का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। पाँच यूनिट आपको पढ़नी पड़ेंगी क्लास ट्वेल्थ Biology में। अब बात करते हैं दोस्तों सिलेबस सत्तर परसेंट जो कि हमें पढ़ना है, और फिर हम बात करेंगे तीस परसेंट सिलेबस जो कि काट दिया गया। तो यहाँ पर सत्तर प्रतिशत सिलेबस में इकाई वन जो है पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन, अभी ये इकाई में भी चैप्टर रहेंगे। तो इकाई नंबर फर्स्ट जो है उसमें जो पहला चैप्टर रहेगा पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन, उसमें क्या-क्या हमें पढ़ना पड़ेगा वो देखते हैं।
तो दोस्तों इसमें हमें पढ़ना पड़ेगा, आप यहाँ पर अच्छे से देख पा रहे होंगे, पुष्प की संरचना, नर एवं मादा युग्मको युग्मकोद्भिद का विकास, परागण के प्रकार, अभिकर्मक उदाहरण, बहिःप्रजनन की युक्तियाँ, पराग, स्त्री केसर संकर्षण, दोहरा निषेचन पढ़ाया जाएगा, निषेचन पश्च घटनाएँ, भ्रूणपोष और भ्रूणपोष का परिवर्धन, बीज का विकास, फल का निर्माण, विशेष विधियाँ, एपोमिक्सिस, इसके बाद अनिषेक फलन, बहुभ्रूणता, ये सारे टॉपिक्स आपको पढ़ाए जाएँगे और यहीं से आपके दोस्तों परीक्षा में प्रश्न बनेंगे। फल का निर्माण एवं महत्व। अब दूसरा चैप्टर जो रहेगा पहले यूनिट में वो होगा मानव जनन। यहाँ पर आप देख सकते हैं मानव जनन में नर एवं मादा जनन तंत्र, वृषण एवं अंडाशय की सूक्ष्मदर्शीय संरचना। दोस्तों यहाँ से प्रश्न आता है, चित्र भी आता है, सचित्र वर्णन करना होता है। युग्मक जनन आएगा, शुक्राणु जनन, अंड जनन, मासिक चक्र, निषेचन, अंतर्रोपण, भ्रूणीय परिवर्धन, ब्लास्टोसाइट निर्माण तक, सगर्भता, प्लेसेंटा का निर्माण, इसका सामान्य ज्ञान ही है अभी आपके सिलेबस में, प्रसव एवं दुग्ध स्रावण सामान्य परिचय इसका भी। तो ये सारे टॉपिक रहेंगे जहाँ से आपकी परीक्षा में प्रश्न आएँगे और इतना सिलेबस आपको पढ़ना पड़ेगा। अगला चैप्टर जो रहेगा वो जनन स्वास्थ्य रहेगा। जनन स्वास्थ्य की क्या आवश्यकता है, यौन संचारित रोगों की रोकथाम कैसे करते हैं, परिवार नियोजन से दोस्तों प्रश्न आता ही आता है, ये ज़रूर तैयार करना। गर्भ निरोध एवं चिकित्सीय सगर्भता समापन, एन एम टी पी तकनीक जो होती है, एमनियोस्टेंसिस, बंध्यता एवं सहायक जनन प्रौद्योगिकियां, I V F, Z I F T और जी I F T, सामान्य जागरूकता के लिए प्रारंभिक ज्ञान इनका कराया जाएगा और यहाँ से परीक्षा में प्रश्न पूछे जाएंगे। इकाई दो की बात की जाए तो अनुवांशिक अनुवांशिकी जो है उसमें जो पहला चैप्टर रहेगा वंशागति और विविधता, मेंडलीय वंशागति, मेंडलीय अनुपात से विचलन, 18 नंबर की यूनिट है दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट यूनिट होने वाली है। इसमें आपको अपूर्ण प्रभाविता, सह प्रभाविता, गुणात्मक विकल्पी, अब भाई टेंथ में तो आप मेंडल के तीनों नियम पढ़ के आए हो, अब आपको पढ़ना पड़ेगा वंशागति विविधता, मेंडलीय वंशागति, यानी तीनों नियम तो पढ़ने पड़ेंगे और मेंडलीय अनुपात से विचलन भी पढ़ाया जाएगा, यानी मेंडल से जो कुछ नियम विचलित होते हैं, अलग प्रकार का दिखाते हैं अनुवांशिकता, वो भी आपको पढ़ाया जाएगा। रुधिर वर्गों, ब्लड ग्रुप्स में जो वंशागति होती है, प्लियोट्रॉफी, बहुजीनी वंशागति का प्रारंभिक ज्ञान, इसके बाद वंशागति का क्रोमोसोम, ये सिद्धांत जो होता है क्रोमोसोम और जीन लिंग निर्धारण, मनुष्य पक्षी मधुमक्खी संलग्नता, जीन विनिमय, ये सारे टॉपिक हैं। थैलेसीमिया, मेंडलीय, मनुष्य में मेंडलीय विकार जो हो सकते हैं, थैलेसीमिया, मनुष्य में गुणसूत्रीय विकार, Down syndrome, Turner syndrome, Klinefelter syndrome, ये सब पढ़ने रहेंगे।
दूसरा चैप्टर अनुवांशिकी यूनिट में होगा वंशागति का आणविक आधार। इसमें वही डीएनए, आरएनए, ठीक है, अनुवांशिक पदार्थ होते हैं, तो इनके बारे में विस्तार से पढ़ाया जाएगा। डीएनए पैकेजिंग, डीएनए प्रतिकृतन, सेंट्रल डोगमा, ट्रांसक्रिप्शन, अनुलेखन इसको कहते हैं, जेनेटिक कोड यानी कि अनुवांशिक कूट, रूपांतरण, जीन अभिव्यक्ति का नियमन, लैक ओपेरॉन, जीनोम, मानव जीनोम प्रोजेक्ट, ठीक है, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट जो होता है, और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। भाई डीएनए फिंगरप्रिंटिंग और मानव जीनोम प्रोजेक्ट, मानव जीनोम प्रोजेक्ट से और लैक ओपेरॉन से यहाँ से प्रश्न बनता है। दोस्तों एक बात आपको ध्यान रखनी है कि एनसीईआरटी से आपका पेपर तीन चार साल से लगातार बन रहा है, तो एनसीईआरटी से ही पढ़े, मैं तो यही कहूँगा, क्योंकि वो आपके अगर आप आगे नीट भी दोगे तो वहाँ पर भी बहुत काम आएगा। और एनसीईआरटी से दोस्तों यूपी बोर्ड का भी पेपर बन रहा है पिछले दो तीन सालों से। इकाई तीन की बात की जाए <clears throat> इकाई तीन की बात की जाए दोस्तों तो जीव विज्ञान और मानव कल्याण, ये इकाई नंबर तीन है। इसमें जो पहला चैप्टर रहेगा ये रहेगा मानव स्वास्थ्य एवं रोग। क्या रहेगा? मानव स्वास्थ्य एवं रोग। इसमें रोगजनक हो, होंगे अलग-अलग, मानव में रोग उत्पन्न करने वाले परिजीवी, मलेरिया परजीवी, dengue, chikungunya, filaria, filariasis, ascariasis, typhoid, जुकाम, न्यूमोनिया, अमीबाइसिस, रिंगवर्म, ये सारे रोगों के बारे में और उनकी रोकथाम कैसे होगा, बचाव कैसे होगा, ठीक है, प्रतिरक्षा तंत्र कैसे काम करता है इन रोगों के प्रति हमारा, टीके, ठीक है, वैक्सीन कैसे लगती है। इसके बाद कैंसर भी है, एचआईवी से प्रश्न आता है, एड्स, यौवन अवस्था में नशीले पदार्थ और अल्कोहल का कुप्रयोग जो होता है, यहाँ से प्रश्न भी दोस्तों बनते हैं। इसी यूनिट का जो अगला चैप्टर रहेगा वो होगा दोस्तों मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव। तो इसमें घरेलू खाद्य उत्पादों में औद्योगिक उत्पादन, वाहित मल उपचार, ऊर्जा, सब साफ साफ दिए हैं ये टॉपिक एनसीईआरटी में। पूरा सिलेबस दोस्तों एनसीईआरटी का ही है। जैव उर्वरक, बायो फर्टिलाइजर्स के बारे में बताया जाएगा, पढ़ाया जाएगा, यहाँ से प्रश्न भी आ सकते हैं आपकी परीक्षा में। इकाई नंबर चार है दोस्तों जैव प्रौद्योगिकी और उसके अनुप्रयोग। इस इकाई से दोस्तों अगर बात की जाए तो चैप्टर पहला जो रहेगा, टोटल दस नंबर की ये यूनिट है, मतलब इस यूनिट से कुल दस नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो जैव प्रौद्योगिकी सिद्धांत और प्रक्रम, अनुवांशिक इंजीनियरिंग यानी कि जेनेटिक इंजीनियरिंग, पुनर्योगज डीएनए टेक्निक जो होती है वो पढ़ाई जाएगी। समझना पड़ेगा आपको अच्छे से, ये यूनिट थोड़ी सी टफ मैं मानूंगा क्लास ट्वेल्थ Biology में। जैव प्रौद्योगिकी और उसके उपयोग, जैसे जैव प्रौद्योगिकी का स्वास्थ्य कृषि में क्या उपयोग है, मानव इंसुलिन वैक्सीन के निर्माण में क्या उपयोग है, ठीक है। इसके बाद जीन चिकित्सा क्या है, अनुवांशिकीय रूपांतरित जीन जीव क्या होते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म जीएमओ क्या होते हैं, बीटी फसलें क्या हैं, बीटी फसलों से दोस्तों क्वेश्चन बनता है, ट्रांसजीनिक से भी बनता है, जैव सुरक्षा, बायोपायरेसी से ज़रूर बनता है, पेटेंट क्या होता है। छोटे-छोटे टॉपिक हैं जो कि आपको पढ़ने पड़ेंगे।
पारिस्थितिकी एवं पर्यावरण ये यूनिट दोस्तों है यूनिट नंबर फाइव, टोटल चौदह अंक के प्रश्न इस यूनिट से पूछे जाएंगे कुल। तो इसमें दो चैप्टर रहेंगे, जीव और पर्यावरण। इसमें जीव और पर्यावरण, इनका वास स्थान, कर्मता, समष्टि, पारिस्थितिकी अनुकूलन, ठीक है। इसके बाद क्या रहेगा दोस्तों, इसके बाद इसमें समष्टि क्या होती है, पारस्परिक क्रियाएं, सहोपकारिता, स्पर्धा क्या है, परभक्षण, परिजीविता, समष्टि गुण, जन्म एवं मृत्यु दर क्या है, आयु विवरण क्या, वितरण क्या है। जैव विविधता एवं संरक्षण दोस्तों ये एक चैप्टर रहेगा। इसमें जैव विविधता की संकल्पना क्या है, जैव विविधता के प्रतिरूप क्या है, जैव विविधता का महत्व क्या है, क्षति एवं जैव विविधता का संरक्षण क्या है, हॉटस्पॉट यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, संकटग्रस्त जीव क्या होते हैं, विलुप्ति क्या होती है, रेड डाटा बुक क्या है, बायोस्फीयर रिजर्व क्या है, राष्ट्रीय उद्यान क्या है, सेंचुरीज क्या है, ये आएगा। अब दोस्तों उस सिलेबस की बात कर लेते हैं हम लोग जो कि आपको नहीं पढ़ना है। उसके बाद हम लोग प्रैक्टिकल पे आएंगे कि प्रैक्टिकल जो होगा तीस नंबर का वो कैसे होगा। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं तीस परसेंट कम किया गया है सिलेबस, यहाँ पर आपको दिख जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे होंगे तीस परसेंट कम किया गया पाठ्यक्रम। तो पहली यूनिट जो जनन वाली है, इसमें जीवों में जनन जो चैप्टर है उससे इतने सारे टॉपिक आपको नहीं पढ़ने रहेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अलैंगिक एवं लैंगिक जनन, अलैंगिक जनन, द्विभाजन, बीजाणु जनन, कलिका निर्माण, पौधों में कायिक प्रवर्धन, जिम्यूल निर्माण, खंडी भवन, पुनरुद्भवन, ये सब टॉपिक हट गए हैं, ये नहीं पढ़ना है। पढ़ सकते हैं आप नीट वगैरह के लिए, बट यूपी बोर्ड परीक्षा में यहाँ से प्रश्न नहीं आएंगे। इस बार अगर आ गए थे कुछ प्रश्न तो उसके लिए जिन छात्रों ने, छात्र छात्राओं ने नहीं भी किए थे प्रश्न, तो सिलेबस से बाहर होने के नाते उनको बोनस अंक दिए गए थे। दूसरी यूनिट अनुवांशिकी और विकास में दोस्तों विकास वाला पूरा टॉपिक उड़ा दिया गया है, ठीक है। इतने सारे टॉपिक आपको नहीं पढ़ने। हार्डी वेनबर्ग था इसमें, ठीक है, जीन प्रवाह, अनुकूली विकिरण, मानव का विकास, भ्रूणिकी, डार्विन का योगदान, पुराजीवी, तुलनात्मक शरीर संरचना, ये विकास वाला पूरा चैप्टर ही मतलब हट गया। यूनिट तीन की बात की जाए तो जीव विज्ञान और मानव कल्याण, इस वाली यूनिट से खाद्य उत्पादन में वृद्धि की कार्यनीति, जैसे खाद्य उत्पादन में सुधार, पादप प्रजनन, ऊतक संवर्धन, सिंगल सेल प्रोटीन, बायोफोर्टिफिकेशन, ठीक है, मधुमक्खी पालन, पशुपालन, इन सब टॉपिक को अब पढ़ने की आवश्यकता नहीं है अगर आप यूपी बोर्ड परीक्षा 2023 देने जा रहे हैं। नॉलेज के लिए पढ़ सकते हैं, बट यहाँ से प्रश्न नहीं आएंगे। पारिस्थितिकी और पर्यावरण वाली जो यूनिट है, पारिस्थितिकी और पर्यावरण वाली जो यूनिट है, इसमें परितंत्र का पूरा सिस्टम हट गया है। घटक, उत्पादकता, अपघटन, ऊर्जा प्रवाह, पारिस्थितिकी पिरामिड, भार, संख्या, ऊर्जा के पिरामिड, कार्बन और फास्फोरस चक्र, पारिस्थितिकी अनुक्रमण, ठीक है, कार्बन स्थिरीकरण, परागण, अनुवाद, ये सब हट गया। पर्यावरण के मुद्दे में वायु प्रदूषण, इसका नियंत्रण, जल प्रदूषण, कृषि रसायन, उसके प्रभाव, ठीक है। इसके बाद ठोस अपशिष्ट प्रबंधन, रेडियो एक्टिव अपशिष्ट प्रबंधन, ग्रीन हाउस प्रभाव, विश्वव्यापी उष्ण, ग्लोबल वार्मिंग जिसको कहते हैं, ओजोन अवक्षय, वनोन्मूलन, पर्यावरणीय समस्याओं से संबंधित कोई तीन केस स्टडी, तो ये सब हट गया। दोस्तों ये पूरा सिलेबस आपको पीडीएफ मिलेगा Telegram Channel पर। Telegram Channel का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में है। अपने पास सिलेबस ज़रूर सेव करके रखो। यूपी बोर्ड ने तो क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक सिलेबस जारी कर दिया है और आप U P M S P dot E D dot in से डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे डाउनलोड करना है इस पर मैंने एक छोटा सा वीडियो बनाया हुआ है, तो उस वीडियो का जो लिंक है वो भी आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब बात करते हैं प्रैक्टिकल की। तो प्रैक्टिकल की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्रैक्टिकल में क्या-क्या दिया है। प्रयोगात्मक कुल तीस अंक की दोस्तों परीक्षा होगी। इसमें प्रयोगों की सूची आपको यहाँ पर मिल रही है, ये ये प्रयोग आपके कराए जाएंगे। दोस्तों अब हर कॉलेज में अलग-अलग प्रैक्टिकल की सुविधाएं होती हैं, कहीं लैब होती है, कहीं लैब नहीं होती, कहीं टीचर कराते हैं, कहीं नहीं कराते हैं, अलग-अलग चीज़ें हैं। तो प्रैक्टिकल पर मैं ज़्यादा तो नहीं बोलूँगा, लेकिन ये सारे टॉपिक आपके रहेंगे। प्रैक्टिकल की बुक आप ले लें, क्लास ट्वेल्थ है, बहुत आवश्यकता पड़ेगी। स्पॉटिंग की बात की जाए तो कुल तीस नंबर में ये सब चीज़ें होंगी। स्पॉटिंग, कुछ प्रैक्टिकल कराए जाएंगे, एक दो फाइल आपसे बनवाई जाएंगे, एक रिकॉर्ड फाइल बनवाई जाएगी। तो ये सब दोस्तों आपके, आपको करना रहेगा। प्रयोगात्मक कक्षा बारह में आंतरिक और बाह्य मूल्यांकन किस तरह से होगा दोस्तों, तीस अंकों में पंद्रह अंक तो होते हैं बाह्य परीक्षा के, जो एग्जामिनर आएंगे प्रैक्टिकल लेने, और पंद्रह अंक होंगे आंतरिक परीक्षा के, जो आपके क्लास टीचर आपके कॉलेज स्तर पर कराएंगे। तो बाह्य परीक्षक क्या-क्या कराएंगे, पंद्रह नंबर में स्लाइड बनवाएंगे एक पाँच नंबर में, स्पॉटिंग करवाएंगे छः नंबर में, और सत्रीय कार्य और वाइवा लेंगे चार नंबर में। कुल पंद्रह अंक हो गए। आंतरिक परीक्षक क्या करवाएंगे दोस्तों, एक दीर्घ प्रयोग करवाएंगे, प्रयोग संख्या एक, चार, पाँच या छः में से पाँच नंबर का। एक लघु प्रयोग करवाएंगे दो, तीन या चार में से चार नंबर का। और प्रोजेक्ट कार्य बनवाएंगे, कोई फाइल बनवा दी, कोई चार्ट बनवा दिया, कोई मॉडल बनवा दिया, इस तरह से, और वाइवा बोलेंगे। तो ये कुल छः अंक में होगा, तो पंद्रह नंबर, टोटल तीस आपके बन जाएंगे। यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा कि छात्रों का मूल्यांकन आंतरिक एवं बाह्य परीक्षक द्वारा संयुक्त रूप से किया जाएगा। अभ्यास पुस्तिका एवं प्रोजेक्ट कार्य परीक्षार्थियों द्वारा परिषदीय प्रयोगात्मक परीक्षा के समय प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। अब तो प्रैक्टिकल के सेंटर भी जाने लगे हैं, तो ये मत करना कि फाइल बनाई नहीं बनाई, चार्ट बनाया नहीं बनाया, अच्छे से सब कुछ ये भी कर लेना। व्यक्तिगत परीक्षार्थियों की प्रयोगात्मक परीक्षा जो कि प्राइवेट हैं, जिन्होंने व्यक्तिगत रूप से परीक्षा देनी है, तो व्यक्तिगत परीक्षार्थियों की प्रयोगात्मक परीक्षा हेतु उन विद्यालयों के संबंधित विषयों के अध्यापक प्रधानाचार्य द्वारा अतिरिक्त आंतरिक परीक्षक के रूप में व्यक्तिगत परीक्षार्थियों को 50% अंक प्रदान किए जाएंगे। शेष 50% अंक बाह्य परीक्षक देंगे, यानी कि 50% तो भाई आपकी उसी कॉलेज के दे देंगे और 50% आपकी जहाँ प्रैक्टिकल परीक्षा होगी वहाँ पे रिकॉर्ड, फाइल, ठीक है, मॉडल ये सब लेके जाएंगे, वाइवा वगैरह होगा वहाँ पर मिलेंगे। अब दोस्तों बात हो चुकी है प्रैक्टिकल की भी। प्रैक्टिकल के यहाँ पर आपको सभी टॉपिक मिल जाएंगे, ये सभी टॉपिक आपको प्रैक्टिकल और स्पॉटिंग के मिलेंगे, ठीक है। स्पॉटिंग में आपको क्या करना रहता है, पहचानना होता है सैंपल क्या है, उसके बारे में कुछ क्लासिफिकेशन या कमेंट्स लिखने होते हैं। और प्रैक्टिकल कुल यहाँ पर आपको छः प्रयोगों की सूची है। स्लाइड पर परागकणों का, परागकण, परागण अंकुरण, अंकुरण का अध्ययन करना है। कम से कम दो स्थानों पर मृदा एकत्र करें, उसमें मृदा की बनावट, नमी, निहित वस्तुएं, जल धारण क्षमता, उसमें पाए जाने वाले पौधे, सहसंबंध का अध्ययन करना है भाई। ये प्रैक्टिकल हो सकता है। अपने आसपास के दो अलग-अलग जलाशयों से पानी ले लो, पीएच, शुद्धता एवं जीवित जीवों का अध्ययन करो कि भाई पीएच कितना है उसका, ठीक है, और कौन-कौन से जीव उसमें हैं, रह रहे हैं। इसके बाद समसूत्री विभाजन का अध्ययन आपसे कराया जा सकता है प्रैक्टिकल में। प्याज के जो मूलाग्र होते हैं, प्याज को पानी में रख दो, वहाँ पर मूलाग्र बन जाते हैं, उसकी एक अस्थायी स्लाइड बनाकर उसके, उसमें समसूत्री विभाजन माइटोसिस का अध्ययन आपसे कराया जा सकता है, आपको करना होगा, ये आपके सिलेबस में है। नेक्स्ट जो दोस्तों हमारे पास है, नेक्स्ट जो है स्टार्च पर लार एमाइलेज की सक्रियता पर विभिन्न तापमानों और तीन अलग-अलग पीएच के प्रभाव का अध्ययन कर सकते हैं आप। उप-, और छठा प्रयोग है उपलब्ध पादप सामग्री जैसे पालक, हरी मटर, पपीता आदि से डीएनए को पृथक, ए है ये डीएनए को पृथक करना। तो भाई अब ये कॉलेज पे डिपेंड करता है कि कौन से प्रैक्टिकल कराए जाएंगे और कौन से प्रैक्टिकल नहीं कराए जाएंगे, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें हैं। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। फिर मैं बता रहा हूँ कि इसका पूरा पीडीएफ आपको Telegram Channel पर मिल जाएगा और ये पूरा सिलेबस, किसी भी विषय का सिलेबस, क्लास नाइन से आपके छोटे भाई बहन हो तो क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक का सिलेबस, सभी सब्जेक्ट, सब्जेक्ट्स का सिलेबस यूपी बोर्ड ने जारी कर दिया है। आ, मैंने वीडियो बनाया है कि कैसे डाउनलोड करना है, तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ आप टेलीग्राम पर भी जाकर ज्वाइन कर लिए, उसका टेली, मेरे Telegram channel exams with M S Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर भी ये सारे पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। Math, physics, chemistry, bio, art side भी कोई है, समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र, नागरिक शास्त्र सबका सिलेबस दोस्तों उपलब्ध कराया गया है। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट किसी इंपॉर्टेंट वीडियो में। Thanks for watching and listening में जुड़े रहिए Exams with MS YouTube channel के साथ इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए। यहाँ पर आपको tips, tricks, tutorials, model paper, question paper, साथ ही साथ मोटिवेशनल वीडियोस और सिलेबस के वीडियोस सभी कुछ, यानी यानी यूपी बोर्ड टेंथ ट्वेल्थ का पूरा सपोर्ट और नाइन्थ से एलेवेंथ, नाइन टू ट्वेल्थ आपको पूरा कंटेंट मिलता रहेगा। Thanks for watching and good luck for your future दोस्तों। Thank you and bye bye.